फ़्लैग ऑफ कार्यक्रम जनपद के डायल 112 के बेड़े में शामिल हुई 18 नई गाड़ियाँ, छह पीआरवी रूफ माउंटेड कैमरा से सुसज्जित। आजमगढ़ जिले की पुलिस को और बेहतर करने को लेकर 14 नई स्कार्पियो शासन की तरफ से मिली हैं। इसके साथ ही चार बाइक भी आवंटित हुई है। पुलिस मुख्यालय द्वारा आवंटित इन वाहनों को शुक्रवार को जिले के एसपी अनुराग आर्य ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। चौदह चार पहिया पीआरवी में से छह पीआरवी रूफ माउण्टेड कैमरा से सुसज्जित हैं। इसके साथ ही घटनास्थल का फोटो और वीडियो लेने में सक्षम है। उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा प्रदान की जा रही आकस्मिक सेवाओं जैसे पुलिस, फायर सर्विस, मेडिकल सर्विस, महिला पीआरवी और महिला नाइट स्कोर्ट से संबंधित समस्याओं के समाधान में सहायक होंगी। इसके साथ ही आम जनमानस को तत्काल सेवा प्रदान करने, सुरक्षा को और सुदृढ़ करने के उद्देश्य से उक्त समस्त पीआरवी जनपद आजमगढ़ को प्रदान की गई है। एसपी अनुराग आर्य का कहना है कि कैमरे से लैश इन गाड़ियों के आ जाने से कभी कभी पुलिस पर जो गलत आरोप लगते हैं उससे बचत होगी। इसके साथ ही पुलिस का रिस्पांस टाइम भी और बेहतर हो सकेगा और अब ये बेहतर पुलिसिंग का साइंटिफिक तरीका होगा। जिले के एसपी अनुराग आर्य ने बताया कि नई प्राप्त चार पहिया पीआरवी में से जनपद आजमगढ़ के थाना कोतवाली व सिधारी को दो दो पीआरवी तथा थाना सरायमीर, जहानागंज, मुबारकपुर, बरदा, बिलरियागंज, गंभीरपुर, तरवौ, रानी की सराय, तहबरपुर व देवगांव को क्रमशः एक एक पीआरवी तथा प्राप्त दो पहिया में से अतरौलिया, अहिरौला, कोतवाली व सिधारी को क्रमशः एक एक पीआरवी आवंटित की गई है, जो उक्त थाना क्षेत्रों में रहते हुए सुरक्षा व्यवस्था को और अधिक सुदृढ़ बनाने का कार्य करेंगे। बाइट अनुराग आर्य, एसपी।
सर आज उद्घाटन किया गया और हरी झंडी भी दिखाई गई क्या कहना चाहेंगे?
आज सबसे पहले शासन से जो प्राप्त हुई हैं 18 गाड़ियाँ, जिसमें 14 फोर व्हीलर गाड़ियाँ हैं और चार दोपहिया गाड़ियाँ हैं। ये नई गाड़ियाँ प्राप्त हुई हैं डायल 112 रेस्पॉन्स सिस्टम के लिए। जनपद में ऑलरेडी 55 गाड़ियाँ हमारी थी जो चल रही थी, उनमें से कुछ गाड़ियाँ ऐसी थी जो पुरानी हो गई थी, तो अत्याधुनिक गाड़ियाँ, स्कॉर्पियो गाड़ियाँ फोर व्हीलर प्राप्त हुई हैं। इनमें से छः गाड़ियाँ ऐसी हैं जिन पे रूफ माउंटेड पीटीजेड कैमरा है, जो टोटल 360 डिग्री घूम सकता है, चारों तरफ का जो व्यू है उसको रिकॉर्ड कर सकता है। इसके साथ साथ ऊपर नीचे अलग अलग एंगल पे उसको घुमाया जा सकता है। और जो हमारी पीआरवी, जो हमारा फर्स्ट रिस्पॉन्डर है, कोई भी किसी भी प्रकार की घटना होती है, आठ से दस मिनट के अंदर जनपद में पीआरवी मौके पे पहुंचती है। तो उनको पहुँचने के बाद अगर वो इस कैमरे को ऑन करते हैं तो पूरा घटनाक्रम उस कैमरे में वीडियो रिकॉर्डिंग के रूप में मौजूद रहेगा। इसकी मॉनिटरिंग डायल 112 मुख्यालय लखनऊ से भी की जा सकती है और जनपद में जो 112 का कार्यालय है उससे भी की जा सकती है। इसके साथ साथ ये आईपी बेस्ड कैमरा है, तो इसकी जो लाइव कवरेज है वो भी हम लोग देख सकते हैं। तो कि पीआरवी अगर किसी घटनास्थल पे पहुंचती है और हमें घटनास्थल को देखने की तत्काल आवश्यकता है तो हम उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही साइंटिफिक तरीका है बेहतर पुलिसिंग का और जो कई बार पुलिस के ऊपर किसी प्रकार के आरोप लगते हैं तो क्योंकि कैमरा होगा तो हर एक चीज़ की रिकॉर्डिंग होगी तो उससे बहुत स्पष्ट हो जाएगा कि कोई भी घटनाक्रम किस प्रकार से हुआ और उसके साथ साथ ये एविडेंस के रूप में भी यूज़ हो सकेगा। इनको आज यहाँ से फ़्लैग ऑफ किया गया है और मैं समझता हूँ कि इससे एक बेहतर रिस्पॉन्स टाइम मिलने में और उसके साथ साथ बेहतर पुलिसिंग में हम लोग और बेहतर कर पाएंगे।